नमस्कार, दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल तीन दिन की फ्रांस और संयुक्त अरब अमारात की राजकीय यात्रा पर जाएँगे। सरकार ने बढ़ती खुदरा कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र से टमाटर की खरीद का निर्देश दिया। उत्तराखंड के कई भागों में हल्की से मध्यम बारिश जारी, पंजाब और हिमाचल प्रदेश में स्थिति में मामूली सुधार। पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव में तृणमूल कांग्रेस की जीत, भाजपा दूसरे नंबर पर। और भारत ने ग्रेटर नोएडा में गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय में राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप के पहले दिन तीन स्वर्ण पदक जीते। दोपहर समाचार के साथ मैं रवि कपूर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल से 15 जुलाई तक फ्रांस और संयुक्त अरब अमारात की राजकीय यात्रा पर रहेंगे। यात्रा के पहले चरण में वे फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों के निमंत्रण पर पेरिस जाएँगे। श्री मोदी शुक्रवार को फ्रांस के राष्ट्रीय दिवस बैस्टिले डे परेड के अवसर पर मुख्य अतिथि होंगे। भारत की तीनों सेनाओं की एक टुकड़ी भी परेड में हिस्सा लेगी। एक रिपोर्ट।
प्रधानमंत्री राष्ट्रपति मैक्रों के साथ औपचारिक बातचीत करेंगे। फ्रांस के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री के सम्मान में राजकीय भोज के अलावा निजी भोज का भी आयोजन करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी का फ्रांस के प्रधानमंत्री और सीनेट तथा नेशनल असेंबली के अध्यक्षों से भी मिलने का कार्यक्रम है। श्री मोदी फ्रांस में भारतवंशियों, भारतीय और फ्रांसीसी कंपनियों के मुख्य कार्यकारी अधिकारियों तथा फ्रांस के विशिष्ट व्यक्तियों से भी मिलेंगे। भारत फ्रांस रणनीतिक भागीदारी की 25वीं वर्षगांठ भी इस वर्ष मनाई जा रही है। प्रधानमंत्री की यात्रा से रणनीतिक, सांस्कृतिक, वैज्ञानिक, शैक्षणिक और आर्थिक सहयोग जैसे विविध क्षेत्रों में परस्पर साझेदारी सुदृढ़ बनाने में मदद मिलेगी। अपनी यात्रा के दूसरे चरण में प्रधानमंत्री 15 जुलाई को अबू धाबी पहुंचेंगे। वे संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan से बातचीत करेंगे। इस यात्रा से वैश्विक मुद्दों, विशेष रूप से यूएनएफसीसीसी के अंतर्गत कॉप 28 की संयुक्त अरब अमीरात की अध्यक्षता और भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के संदर्भ में विचार विमर्श का अवसर भी मिलेगा। सुपर्णा की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से मनोज।
विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर आज से इंडोनेशिया और थाईलैंड की सात दिन की यात्रा पर जाएँगे। वे इंडोनेशिया के जकार्ता में बृहस्पतिवार और शुक्रवार को आसियान ढांचे के अंतर्गत आसियान भारत पूर्वी एशिया शिखर सम्मेलन और आसियान क्षेत्रीय मंच प्रारूप में विदेश मंत्रियों की बैठक में शामिल होंगे। वे अन्य देशों के विदेश मंत्रियों के साथ द्विपक्षीय बैठकें भी करेंगे।
जकार्ता के बाद डॉक्टर जयशंकर थाईलैंड के बैंकॉक जाएँगे, जहाँ वे 16 जुलाई को मेकोंग गंगा सहयोग एमजीसी तंत्र की विदेश मंत्रियों की बैठक में भाग लेंगे। केंद्र सरकार ने आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र से तत्काल टमाटर खरीदने के निर्देश दिए हैं, ताकि इसके खुदरा मूल्यों में बढ़ोतरी रोकने के लिए प्रमुख खपत केंद्रों पर इसका वितरण किया जा सके। उपभोक्ता मामले विभाग ने राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन परिसंघ और राष्ट्रीय सहकारी उपभोक्ता परिसंघ से कहा है कि वे तीन राज्यों की मंडियों से टमाटर खरीदें और प्रमुख खपत केंद्रों पर भेजें, जहाँ पिछले एक महीने से टमाटर के दाम तेज़ी से बढ़े हैं। शुक्रवार को दिल्ली एनसीआर क्षेत्र में उपभोक्ताओं को खुदरा बिक्री केंद्रों के ज़रिए रियायती दाम पर टमाटर का स्टॉक वितरित किया जाएगा। मंत्रालय ने यह भी कहा है कि विभिन्न क्षेत्रों के बीच टमाटर की खेती और फ़सल मौसम में अंतराल के कारण इसके मूल्यों में वृद्धि हुई है। मंत्रालय के अनुसार प्रतिकूल मौसम स्थितियों की वजह से फ़सल को नुकसान पहुँचने और अन्य घटक भी मूल्य वृद्धि के लिए जिम्मेदार रहे हैं। भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता के अंतर्गत तीसरी संस्कृति कार्य समूह की बैठक कल कर्नाटक के हम्पी में संपन्न हुई। हमारे संवाददाता ने बताया है कि बैठक में सांस्कृतिक संपत्ति के रखरखाव, रचनात्मक अर्थव्यवस्था और उद्योगों को बढ़ावा देने और उत्कृष्ट कृतियों के संरक्षण में डिजिटल प्रौद्योगिकी को बढ़ावा देने पर चर्चा हुई। अगली बैठक 26 अगस्त को वाराणसी में होगी।
तीसरे सांस्कृतिक समूह की बैठक जो हम्पी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में संपन्न हुआ, वह केवल सांस्कृतिक परंपराओं का बढ़ावा देने पर सीमित न होते हुए विदेश से आए अतिथियों को कर्नाटका की परंपरा और सांस्कृतिक धरोहर की जानकारी देने पर भी केंद्रित हुआ। जी ट्वेंटी डेलीगेट्स द्वारा योगाभ्यास में भाग लिया गया। उन्होंने हम्पी में वृक्षारोपण भी किया। उनको स्मारक दिखाए गए और विजयनगर साम्राज्य का इतिहास की जानकारी भी दी गई। सांस्कृतिक नृत्य वाद्य संगीत के द्वारा विजयनगर वैभव के बारे में भी बताया गया। डेलीगेट्स तुंगभद्रा नदी पर बोट में उनको सैर भी करवाया गया। सुधीन्द्र आकाशवाणी समाचार, बेंगलुरु।
जी ट्वेंटी देशों के व्यापार और निवेश कार्य समूह की तीसरी बैठक आज गुजरात के केवड़िया में संपन्न होगी। बैठक के आखिरी दिन वैश्विक व्यापार और निवेश संबंधी मुद्दों पर भारत की अध्यक्षता में पारित प्रस्तावों पर जी ट्वेंटी देशों के बीच सहमति विकसित करने के लिए विभिन्न तकनीकी सत्र आयोजित किए जा रहे हैं। एक रिपोर्ट।
सोमवार से शुरू हुई इस तीन दिवसीय बैठक में विभिन्न जी बीस देश, आमंत्रित देश और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के 75 से अधिक अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। वाणिज्य विभाग के सचिव सुनील बर्थवाल ने कहा कि डिजिटल पोर्टल के माध्यम से एमएसएमई को वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला में जोड़ना और शैक्षिक डिग्री को वैश्विक मान्यता प्रदान करना भारत के लिए प्रमुख मुद्दों में से एक है। भारत की अध्यक्षता में बने प्रस्ताव पर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिनिधि द्वारा दिए गए टिप्पणियों के आधार पर अंतिम मंत्रिस्तरीय मसौदा तैयार किया जाएगा, जिसे जयपुर में होने वाली मंत्रिस्तरीय बैठक में पारित किया जाएगा। अपर्णा खून, आकाशवाणी समाचार, केवड़िया।
Non fungible token NFT, artificial intelligence और मेटावर्स के युग में अपराध और सुरक्षा के बारे में जी ट्वेंटी सम्मेलन कल से हरियाणा के गुरुग्राम में शुरू होगा। केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री अमित शाह उद्घाटन सत्र को संबोधित करेंगे। ये सम्मेलन इस महीने की चौदह तारीख को संपन्न होगा। इसके समापन सत्र को इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव संबोधित करेंगे। ये समाचार हमारी website news on A I R dot com slash Hindi और हमारे mobile app news on A I R पर भी उपलब्ध हैं। दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है। पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव में जिला परिषद की 928 सीटों में से 718 सीटों के परिणाम घोषित हो चुके हैं। इनमें तृणमूल कांग्रेस ने 570, बीजेपी ने 18, सीपीआईएम ने दो, कांग्रेस ने पांच और निर्दलीय ने एक सीट जीती है। राज्य में 9,728 पंचायत समिति की सीटों में से 9,402 सीटों के परिणामों की घोषणा हो चुकी है। इनमें तृणमूल कांग्रेस को छह हजार एक सौ चौरासी, बीजेपी को नौ सौ सैंतालीस, सीपीआईएम को एक सौ सड़सठ, कांग्रेस को दो सौ पचास, आरएसपी को दो, फॉरवर्ड ब्लॉक को एक, निर्दलीय को एक सौ छियालीस और अन्य को 131 सीटें मिली हैं। भारतीय जनता पार्टी ने गुजरात से आगामी राज्यसभा सीट के लिए बाबू भाई जेसंग भाई देसाई और केसरी वीर सिंह जाला को अपना उम्मीदवार घोषित किया है। पश्चिम बंगाल राज्यसभा सीट से अनंत महाराज पार्टी के उम्मीदवार होंगे। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने इन नामों की घोषणा की। इससे पहले विदेश मंत्री एस जयशंकर ने गुजरात से और गोवा बीजेपी अध्यक्ष सदानंद शेठ तनावड़े ने भी गोवा से अपना नामांकन दाखिल किया। कल नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख है। मतदान इस महीने की 24 तारीख को होगा। कर्नाटक में विपक्षी भारतीय जनता पार्टी के विधायक धरने पर बैठे हैं और विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। वे राज्य में कानून व्यवस्था की कथित बिगड़ती हुई स्थिति के खिलाफ विरोध प्रदर्शित कर रहे हैं। मीडिया को संबोधित करते हुए पूर्व मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने कहा कि सरकार बेलगावी में जैन मुनि आचार्य श्री काम कुमार नंदी की हत्या की जांच कराने के प्रति गंभीर नहीं है। उन्होंने इस मामले की जांच सीबीआई से कराने की मांग की। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने आज कहा कि भारत सहिष्णुता के मूल्यों को प्रोत्साहित करने में मुस्लिम वर्ल्ड लीग की भूमिका और लक्ष्यों को भली भांति समझता है। नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में मुस्लिम वर्ल्ड लीग के महासचिव डॉक्टर मोहम्मद बिन अब्दुल करीम अल इस्सा के साथ बैठक के दौरान उन्होंने कहा कि भारत बहुसंस्कृति, बहुभाषी और अनेक धर्मों के साथ विविधता में एकता का सम्मान करता है। ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
ये आकाशवाणी है। मौसम विभाग ने आज बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और मेघालय में रेड अलर्ट जारी किया है। इन राज्यों में तेज से बहुत तेज वर्षा होने की आशंका को देखते हुए ऐसा किया गया है। पश्चिम बंगाल और सिक्किम में रेड अलर्ट कल भी जारी रहेगा। मौसम विभाग ने लोगों को एहतियात बरतने की सलाह दी है। उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में आज भारी वर्षा की आशंका को देखते हुए ऑरेंज अलर्ट जारी है। उत्तराखंड में हल्की से मध्यम बारिश जारी है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि गढ़वाल और कुमाऊं में अभी भी कई सड़क मार्ग अवरुद्ध हैं।
राज्य में पिछले कुछ दिनों से हो रही भारी बारिश के चलते प्रदेश की नदियों और गाड़ गदेरों के जल स्तर में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। हालांकि सभी प्रमुख नदियां खतरे के निशान से नीचे बह रही हैं। वहीं चारधाम की ओर जाने वाले राष्ट्रीय राजमार्गों का खुलने और बंद होने का सिलसिला जारी है। इस बीच राज्य मौसम विभाग ने आज प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में भारी बारिश का येलो अलर्ट, जबकि चंपावत, पौड़ी, उधमसिंह नगर और नैनीताल जिलों के लिए बहुत भारी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। संजीव सुंदरियाल, आकाशवाणी समाचार, देहरादून।
हिमाचल प्रदेश में कई जिलों में आज पांचवें दिन भी वर्षा का सिलसिला रुक रुक कर जारी है, जबकि अन्य जिलों में मौसम साफ रहने के चलते राहत और बचाव कार्यों में तेजी आई है। एक रिपोर्ट।
कुल्लू जिला के कुछ स्थानों में बिजली व्यवस्था बहाल होने और मोबाइल सेवा शुरू होने से लोगों ने राहत की सांस ली है। इसके अलावा पर्यटकों के करीब 2500 वाहनों को जिले से बाहर निकाला गया है। इधर चंबा प्रशासन ने धनछो नामक स्थान पर फंसे इक्यासी व्यक्तियों को भी सुरक्षित निकाल लिया है। लाहौल स्पीति की चंद्रताल झील इलाके में फंसे 300 पर्यटकों को निकालने के लिए अभियान जारी है। भूस्खलन से प्रभावित हुई सड़कों को तेजी से खोला जा रहा है। इस बीच शिमला चंडीगढ़ राष्ट्रीय राजमार्ग को भी यातायात के लिए बहाल कर दिया गया है। हालांकि प्रशासन ने लोगों से अनावश्यक यात्रा से बचने और सतर्क रहने की अपील की है। प्रदेश में मानसून से जुड़ी घटनाओं में अब तक 80 लोगों की मौत हो चुकी है। इनमें से 30 लोगों की मौत पिछले चार दिनों के दौरान भारी वर्षा से आई बाढ़ जैसी आपदाओं के कारण हुई है, जबकि 10 लोग लापता बताए जा रहे हैं। मौसम विभाग ने अगले 24 घंटों के दौरान राज्य के कुछ स्थानों पर वर्षा की संभावना जताई है। रितेश कपूर, आकाशवाणी समाचार, शिमला।
पंजाब में आज मौसम शुष्क है और आंशिक रूप से बादल छाए हुए हैं। राज्य में अधिकांश बांधों से पानी छोड़ा जा रहा है, जिसके कारण विभिन्न नदियों के जलस्तर में वृद्धि जारी है। ब्यौरा हमारे संवाददाता से।
पौंग बांध से आज सुबह करीब बीस हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया है, जिससे गुरदासपुर जिले में रावी नदी का जलस्तर बढ़ गया है। गुरदासपुर जिले के अधिकारियों ने रावी नदी के तट पर रहने वाले लोगों को सतर्क करते हुए सुरक्षित स्थानों पर जाने की सलाह दी है। फरीदकोट जिले के कोटकपूरा शहर में मकान ढहने की एक घटना में एक दंपत्ति और उनके बच्चे की मौत हो गई। इस बीच बाढ़ प्रभावित इलाकों में सेना की मदद से लोगों को निकालकर सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने और नदियों के कटाव को भरने का कार्य युद्ध स्तर पर जारी है। शिशु शर्मा शांतल, आकाशवाणी समाचार, जालंधर।
हरियाणा में राज्य के उत्तरी हिस्सों में बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। हमारे संवाददाता ने बताया है कि क्षेत्र में कल और आज अधिकतर स्थानों पर मौसम साफ रहने से लोगों को राहत मिली है।
हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर उन्हें राज्य में किए गए राहत कार्यों से अवगत कराया। हालात का जायजा लेने के लिए मुख्यमंत्री आज अम्बाला जिले का दौरा करेंगे। एनडीआरएफ और सेना सभी एकजुट होकर राहत और बचाव कार्य में लगे हुए हैं। प्रभावित लोगों तक खाना, पानी और जरूरी सामान पहुंचाया जा रहा है। सभी विभाग मरम्मत कार्य कर रहे हैं और अगले 24 से 48 घंटे में स्थिति सामान्य होने की उम्मीद है। आकांक्षा सक्सेना, आकाशवाणी समाचार, चंडीगढ़।
इधर मौसम विभाग ने आज राजधानी दिल्ली में यमुना नदी का जलस्तर 205.33 मीटर के खतरे के निशान को पार करने के कारण दिल्ली के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। प्रशासन ने संभावित बाढ़ की स्थिति को देखते हुए हाई अलर्ट जारी किया है। इस बीच जम्मू कश्मीर में कड़ी सुरक्षा के बीच 7,800 से अधिक अमरनाथ तीर्थयात्रियों का दसवां जत्था बालतल और पहलगांव आधार शिविरों के लिए आज तड़के जम्मू आधार शिविर से रवाना हुआ। भारत ने कॉमनवेल्थ वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप में अभी तक तीन स्वर्ण पदक जीत लिए हैं। ये प्रतियोगिता आज ग्रेटर नोएडा के गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय में शुरू हुई। एथलीट ज्योत्सना साबर ने 40 किलोग्राम युवा वर्ग में, अस्मिता ने 45 किलोग्राम युवा और जूनियर श्रेणी तथा कोमल कोहार ने 45 किलोग्राम सीनियर श्रेणी में स्वर्ण पदक जीते। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल तीन दिन की फ्रांस और संयुक्त अरब अमारात की राजकीय यात्रा पर जाएँगे। सरकार ने बढ़ती खुदरा कीमतों पर अंकुश लगाने के लिए आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और महाराष्ट्र से टमाटर की खरीद का निर्देश दिया। उत्तराखंड के कई भागों में हल्की से मध्यम बारिश जारी, पंजाब और हिमाचल प्रदेश में स्थिति में मामूली सुधार। पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव में तृणमूल कांग्रेस की जीत, भाजपा दूसरे नंबर पर। और भारत ने ग्रेटर नोएडा में गौतम बुद्ध विश्वविद्यालय में राष्ट्रमंडल भारोत्तोलन चैंपियनशिप के पहले दिन तीन स्वर्ण पदक जीते। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।